कमलनाथ सरकार के पूर्व मंत्री Lakhan Singh Yadav ने BJP और Jyotiraditya Scindia को लेकर बड़ा बयान दिया है, जिसमें लाखन सिंह ने कहा है कि प्रदेश में लंगड़ी लूली सरकार है जो धनबल से बनी हुई है, जिसका उदाहरण ये है कि 3 महीने में मंत्रिमंडल का विस्तार सीएम शिवराज सिंह चौहान कर ही नहीं पा रहे हैं। इसके साथ ही लाखन सिंह ने यह भी कहा है कि BJP के कार्यकर्ता अब दुखी होकर कांग्रेस ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि BJP और गद्दारों को उपचुनाव में चंबल के लोग जवाब देंगे। तो वहीं Jyotiraditya Scindia को लेकर भी लाखन सिंह ने तीखा हमला बोला है। लाखन सिंह ने कहा कि सिंधिया जी की गिनती प्रदेश में BJP के 6 से 7 नंबर पर होती है, जबकि कांग्रेस की नेशनल बॉडी में अंडर 5 में रहते थे। साथ ही सोनिया और राहुल गांधी के किचन मेंबर भी थे, लेकिन अब Jyotiraditya Scindia को BJP में अपनी हैसियत पता चल रही है।
सिंधिया जी मुखिया तो है नहीं अब, वो तो मध्य प्रदेश में 6वें 7वें नंबर पे उनका नाम आया है, जबकि कांग्रेस में वो अंडर 5 में हुआ करती थी और राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी के किचन मेंबर हुआ करते थे। तो उनकी हैसियत तो मध्य प्रदेश में समझ में आ ही रही है। घुटन की वजह है कि जो आज उनकी जो स्थिति है कि ग्वालियर इतने दिनों से वो आए नहीं है, काफ़ी दुखी हैं, चेहरे मोहरे से भी लगता है उनका कोई स्टेटमेंट नहीं आया रहा।